हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting video. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं EDL mode के बारे में। EDL mode क्या होता है, EDL mode को कब यूज़ में लेते हैं, और यही नहीं मैं आपको ये भी बताऊंगा कि EDL mode में अपने डिवाइस को कैसे फ्लैश करते हैं। यहाँ पर मैं आपको पूरा प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूँ वीडियो में, तो वीडियो को पूरा एंड तक के देखना है आपको, सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे डिटेल में समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले चैनल पे अगर आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो, वहाँ पर इंपॉर्टेंट फाइल्स और अपडेट्स मैं प्रोवाइड करते रहता हूँ। So without any wasting of time let's begin. Video में आगे बढ़े उससे पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट। यहाँ पर मैंने एक सेकंड चैनल बनाया है जिसमें मैं आपको ऐप्स, ट्रिक्स और जो कुछ भी मैजिक मॉड्यूल्स होते हैं उनसे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देते जाऊंगा। वीडियोस जो है एकदम शॉर्ट वाली होगी, मतलब एकदम स्मॉल स्टफ होगा जिसमें आईओएस और एंड्रॉयड से रिलेटेड आपको काफ़ी सारे छोटे छोटे वीडियोस देखने को मिलेगी। तो वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और वो चैनल एज अ बैकअप भी रहेगा हमारे इस चैनल का, ठीक है। और ये चैनल हमारे लॉन्ग वीडियोस के लिए कंटिन्यू रहेगा, ओके। और वीडियोस जो है एक हफ्ते के बाद से आपको कंटिन्यूअसली देखने को मिलेंगी। बस मेरे एग्जाम्स खत्म होने वाले हैं, उसके बाद जो है बिल्कुल आपको कंटिन्यूअसली वीडियोस देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अब आ जाते हैं मुद्दे पे। तो सबसे पहले बात करते हैं EDL mode होता क्या है। तो जैसे कि इसका नाम है, इसका लॉन्ग फॉर्म होता है, EDL का लॉन्ग फॉर्म है इमरजेंसी डाउनलोड मोड, ठीक है। और ये जो मोड होता है ये स्पेशली क्वालकॉम के सीपीयूज़ में हमें देखने को मिलता है, जो कि क्वालकॉम ने इसको इम्प्लीमेंट किया है अपने सीपीयूज़ में, ठीक है। अब जैसे कि नाम में ही लिखा है इमरजेंसी, ठीक है, इमरजेंसी डाउनलोड मोड, मतलब इस मोड को हम इमरजेंसी में यूज़ में लेते हैं, ठीक है। तो इमरजेंसी में यूज़ में लेते हैं मतलब इसके लिए हमें थोड़ा समझना पड़ेगा, जब हमारा डिवाइस जो है hardbrick होता है तब इसको हम यूज़ में लेते हैं। अब जो डिवाइस है वो दो तरीके से ब्रिक होता है, एक होता है सॉफ्ट ब्रिक और दूसरा होता है hardbrick. यहाँ तक तो आप समझ गए। अब थोड़ा और अंदर चलते हैं। हमारे डिवाइस में होते हैं दो बूट लोडर, ठीक है ना, हम बूट लोडर अनलॉक करते हैं, पता ही होगा आपको। तो हमारे डिवाइस में होते हैं दो बूट लोडर, एक होता है सेकेंडरी बूट लोडर और दूसरा होता है प्राइमरी बूट लोडर, ठीक है। तो सबसे पहले सेकेंडरी बूट लोडर की बात करते हैं, जो हमारा फास्ट बूट एक्सेस होता है, रिकवरी मोड, ये सब कुछ आता है हमारे सेकेंडरी बूट लोडर में। मतलब अगर हमारा डिवाइस hardbrick हुआ समझो तो हमारा सेकेंडरी बूट लोडर डैमेज हो गया, मतलब सेकेंडरी बूट लोडर डैमेज हुआ मतलब फास्ट बूट, रिकवरी सब एक्सेस खत्म, ठीक है ना। तो बचा कौन सा अभी, प्राइमरी बूट लोडर, ठीक है ना। तो प्राइमरी बूट लोडर में एक्चुअली क्या होता है, उसका एक्सेस हमारे पास नहीं होता है, और प्राइमरी बूट लोडर में फास्ट बूट रिकवरी ये कुछ नहीं आता है, वो अलग ही उसका अलग सेपरेट रूम होता है, ठीक है। तो जो सेकेंडरी बूट लोडर है उसमें ही आता है fast boot, recovery, download mode, जो कुछ भी एक्सेस कर सकते हैं ना हम, वो सब कुछ हम सेकेंडरी बूट लोडर तक ही एक्सेस कर सकते हैं।
और सेकेंडरी बूट लोडर अगर डैमेज हुआ मतलब हमारा डिवाइस hardbrick हुआ, hardbrick हुआ मतलब हमारे पास अब बचा है सिर्फ प्राइमरी बूट लोडर। अब नेक्स्ट क्या, अब EDL mode आता है यहाँ पे यूज़ में। अब EDL mode क्यों यूज़ में लेंगे, यहाँ पर हम EDL mode के थ्रू हमारे डिवाइस को फ्लैश कर सकते हैं, मतलब हम प्राइमरी जो बूट लोडर होता है उसको एक्सेस कर सकते हैं EDL mode के थ्रू। मतलब EDL mode में हम अपने डिवाइस को फ्लैश करेंगे तो हमारा डिवाइस जो है वो प्राइमरी बूट लोडर से फ्लैश हो जाएगा। देन उसके बाद हमारा सेकेंडरी बूट लोडर रिपेयर हो जाएगा और वहाँ पर हमारा fast boot mode, recovery mode सब कुछ वापस आ जाएगा। समझ रहे हो बात? अब यहाँ पर जो EDL mode में फ्लैश फाइल यूज़ में लिया जाता है, ये वही फाइल होता है जो हमारे स्टॉक रोम होता है एक्चुअली, जो हमारे डिवाइस का एक्चुअली जो स्टॉक रोम है वही फाइल यहाँ पर यूज़ में लिया जाता है, ठीक है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा हम सबका कि क्या हम खुद EDL mode में हमारे डिवाइस को फ्लैश कर सकते हैं क्या? तो उसका आंसर है नो, मतलब नो ही बोलूँगा क्योंकि हमारे पास इसका एक्सेस नहीं रहता है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, हमारे पास जो एक्सेस होता है वो है सेकेंडरी बूट लोडर का, जिसमें फास्ट बूट और रिकवरी मोड वगैरह आती हैं, तो वो लॉस हो गया। तो जो प्राइमरी बूट लोडर का एक्सेस है वो हमारे पास नहीं होता है। और EDL mode में फ्लैश करना है तो EDL mode जो है वो प्राइमरी बूट लोडर से ही होके होता है, ठीक है। तो इसका एक्सेस रहता है सर्विस सेंटर वालों के पास, क्योंकि उसके लिए ना एक स्पेशल ऑथेंटिकेशन या फिर बोलूँ परमिशन की रिक्वायर्ड होती है जो उन्हीं के पास होता है। ओके, आ, तो सर्विस सेंटर में ही वो फ़ोन फ्लैश हो सकता है और जो मोबाइल रिपेयर शॉप वाले होते हैं उनके हाथ से भी वो फ़ोन जो है फ्लैश किया जा सकता है, करते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके पास जो है पेड टूल्स रहती हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए बोलूँ तो मिराकल हो गया, UMT हो गया, अनलॉक टूल, CM2 वगैरह वगैरह, बहुत सारे ऐसे मतलब अलग-अलग टाइप के टूल्स होते हैं, पेड रहते हैं, उनका भी सब्सक्रिप्शन उन्हें लेना पड़ता है, ठीक है, उसका भी कुछ रिचार्ज वगैरह करते हैं वो, उसके बाद हमें चार्ज करते हैं। तो इस तरह से जो है वो हमारा डिवाइस EDL mode में फ्लैश करके देते हैं। तो ये एक इस तरह से प्रोसेस होता है। तो यहाँ पर मैंने पूरा क्लियर कर दिया सब कुछ, ठीक है। अब मैं आपको जो है EDL mode में फ्लैश करके दिखाऊंगा मेरे डिवाइस को, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक टूल यूज़ करने वाला हूँ, वो सब कुछ आपको आगे पीसी में अभी दिखाऊंगा मैं। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं पीसी पे। यहाँ पर जो मैं टूल यूज़ में लेने वाला हूँ वो मिरेकल क्रैक 2.82 वर्जन होने वाला है। जैसे कि मैंने पहले ही बोला था, यहाँ पर हमें जो है पेड टूल की ज़रूरत होती है EDL mode में फ्लैश करने के लिए। तो यहाँ पर मेरे पास तो कोई पेड टूल अवेलेबल नहीं है, बट मेरे पास मिरेकल का क्रैक वर्जन है, बहुत ही पुराना वर्जन है। तो इससे जो है मैं अपना पुराना डिवाइस फ्लैश करके दिखाऊंगा EDL में, ठीक है। तो इसका सेटअप वीडियो जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप देख सकते हो कैसे टूल को सेटअप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है सॉफ्टवेयर पे डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये टूल ओपन होगा। फिर क्वालकॉम पे हमें सेलेक्ट करना है, फिर फ्लैशिंग पे सेलेक्ट करना है। देन ये फ्लैशिंग पे आने के बाद यहाँ पे ये सारे मोड्स एज इट इज़ रहने देने हैं, ठीक है। देखो मैं फिर से बदल रहा हूँ, सबसे पहले टूल ओपन करोगे डबल क्लिक करके, देन क्वालकॉम को सिलेक्ट करोगे, देन उसके बाद जो है फ्लैशिंग वाला मोड रहता है उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये पूरा इस तरह से सेटअप आ जाएगा। तो यहाँ पर कोई सेटिंग्स हमें छेड़नी नहीं है, यहाँ पे पोर्ट भी अभी तक कनेक्ट हुआ नहीं है, मतलब डिवाइस भी अभी तक कनेक्ट नहीं हुआ है, वो भी मैं बताऊंगा कैसे कनेक्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले जो है हमें यहाँ पर इसका सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो मैं फ़ोन फ्लैश करके दिखाने वाला हूँ वो रेडमी फाइव ए का होगा, ठीक है, जिसको मैं ई डी एल में आपको E D L point short करके फ्लैश करके दिखाने वाला हूँ। ओके, तो सबसे पहले तो हमें इसका फ्लैश फाइल जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। तो उससे पहले तो ये बाकी सेटिंग्स एज इट इज़ आप देख लेना वीडियो को थोड़ा पॉज करके, जैसे कि मैंने यहाँ पे एज इट इज़ कर रखा है। ओके, तो अब डाउनलोड करते हैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करोगे, सबसे पहले क्रोम पे चले जाओ। उसके बाद जो है हमें यहाँ पर सबसे पहले हमें गूगल पे आ जाना है और यहाँ पे सिंपली कुछ नहीं होता है, जैसे ही हम लिखते हैं ना अपना फ़ोन का नाम और आगे लिखना है स्टॉक रोम, और सिंपली सर्च करने के बाद यहाँ पे हम कोई भी वेबसाइट से जो है हमें सॉफ्टवेयर जो है वो डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो मैंने इसको तो ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो मैं फिर से इसको डाउनलोड नहीं करूँगा। ओके, इसमें टाइम सेट नहीं किया है, ओके इसको छोड़ते हैं, क्योंकि ये टूल जो है उसका टाइम पुराना सेट करना पड़ता है, डेट और टाइम तभी वर्क करेगा, क्योंकि पुराना है ना, वो हो चुका है, बहुत पुराना क्रैक है। ओके, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये मैंने सॉफ्टवेयर ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो सिंपली एक्सट्रैक्ट भी कर लेना इसको। और एक्सट्रैक्ट करने के बाद मैं इसको ओपन करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे सारी फाइल्स एज इट इज़ जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये फास्ट बूट वाला ही सॉफ्टवेयर है हमारा, ठीक है, रेडमी फाइव ए का ये सॉफ्टवेयर है और ये सारी फाइल्स इसके अंदर है। तो कुछ करना नहीं है, सिर्फ इसको डेस्कटॉप पे रख देना एक्सट्रैक्ट करके। अब नेक्स्ट फिर से हम आ जाते हैं टूल पे, और टूल पे आने के बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले जो है रॉ प्रोग्राम सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और लोकेट करेंगे उस जगह पे जहाँ पर हमने एक्सट्रैक्ट किया था। तो डेस्कटॉप पे मैंने एक्सट्रैक्ट कर रखा है, तो ये देखिए ये रहा हमारा सॉफ्टवेयर। इसको ओपन करेंगे, इसको ओपन करके रॉ प्रोग्राम को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे ओके कर देंगे तो रॉ प्रोग्राम सिलेक्ट होगा। देन अगेन यहाँ पे पैच पे क्लिक करेंगे तो पैच वाला जो है ऑटोमेटिक आ जाएगा। सिंपली पैच पे क्लिक करके ओके कर देना तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, यहाँ पे हमें अपने डिवाइस को कनेक्ट करना है, ठीक है। अब हमारा काम पीसी पे ख़त्म हुआ, अभी हमें फ़ोन को ईडीएल में कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले तो आपको बैक कवर खोलना पड़ेगा अपने डिवाइस का पूरी तरह से, इसको पूरी तरह से नंगा करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे हमें ईडीएल पॉइंट शो देखने हैं, ईडीएल पॉइंट्स को जो है शॉर्ट करना होता है। तो ईडीएल पॉइंट्स आपको मिलेंगे कहाँ, ये आपको जो है गूगल करना पड़ेगा, फिर इमेजेस में जाना और वहाँ पे जो है ईडीएल पॉइंट्स हमें शो करेंगी। तो सिर्फ उन दोनों पॉइंट्स को शॉर्ट करना होता है, ईडीएल पॉइंट को शॉर्ट करना मतलब, ओके। तो एक ट्वीज़र वगैरह ले लेना, या फिर आप जंपर भी कर सकते हो अगर आपके पास शोल्डरिंग आयरन होगा तो, ठीक है। तो डायरेक्टली कनेक्ट नहीं करना है पीसी से हमारे डिवाइस को, पहले तो ईडीएल को शॉर्ट करके रखना पड़ेगा। देखिए मैं अभी दिखा रहा हूँ आपको। तो इस तरह से हमें सबसे पहले मैंने थोड़ा सा लगा रखा है यूएसबी ताकि जल्दी से मैं इसको अटैच कर सकूं। तो ये देखिए मैंने दोनों पॉइंट्स शॉर्ट कर दिए ट्वीज़र से।
और ट्वीज़र से शॉर्ट करने के बाद सिंपली अब मैं इसको अटैच करूंगा यूएसबी को। ये देखिए मैंने अटैच कर दिया। जैसे ही मैं अटैच कर दूंगा तो यहाँ पे पीसी में से हमें एक आवाज़ आएगा, जैसे कि हम कोई भी पोर्ट कनेक्ट करते हैं तो आवाज़ आने के बाद यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको एज इट इज़, देख लीजिए जैसे कि, तो यहाँ पे आवाज़ आया। उसके बाद यहाँ पे आपको पोर्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। अभी तो ब्लैंक है, देखिए पोर्ट लोड हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कॉम का पोर्ट लोड हो चुका है, qualcomm का पोर्ट है ये। तो इस तरह से लोड हो जाएगा। याद रखिए आपको जो है सबसे पहले इस फ़ोन को स्विच ऑफ कंडीशन में रखना पड़ेगा। स्विच ऑफ नहीं है तो एक बार बैटरी को डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसका जो कनेक्टर होता है उसको डिस्कनेक्ट करके उसके बाद ईडीएल पॉइंट को शॉर्ट करके उसके बाद यूएसबी को अटैच करना होता है पीसी से। देन नेक्स्ट स्टेप, जैसे यहाँ पे पोर्ट शो होगा उसके बाद हमें स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने स्टार्ट बटन पे क्लिक कर दिया है। यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। अभी जस्ट यहाँ पे जो है कुछ ये चीज़ें चेक करेगा, देन उसके बाद यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे फ्लैशिंग हो रहा है। I repeat, यहाँ पे जो फ्लैशिंग हो रहा है वो EDL mode में हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लैश स्टार्ट हो चुका है। तो इसमें ना थोड़ा सा टाइम लगता है, जैसे कि हम फास्ट बूट रोम फ्लैश करते हैं ना, उससे भी थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं डिवाइस दिखा दे रहा हूँ, वरना आपको लगेगा फेक वीडियो है। यहाँ पे फ्लैश हो रहा है डिवाइस, ठीक है। और डिवाइस जो है बिल्कुल स्विच ऑफ कंडीशन में है, बैटरी कनेक्टेड है, लेकिन ईडीएल में अभी कनेक्टेड है हमारा डिवाइस पीसी से। और यहाँ पे जो है डेटा पूरा ट्रांसफ़र हो रहा है हमारे फ़ोन में। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो फटाफट फटाफट यहाँ पे फ्लैश स्टार्ट हो चुका है, फ्लैश हो रहा है। तो इसको टाइम लगेगा, मैं वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड करता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है मैं आपको वो दिखाऊंगा। ओके, वीडियो जो है मैंने वो फॉरवर्ड कर दिया है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो फ्लैशिंग सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे प्रोसेस डन करके लिखा हुआ है और सारी चीज़ें ओके ओके यहाँ पे हो चुकी हैं, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे फ्लैशिंग जो है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है हमारे डिवाइस का। और फ़ोन जो है अभी चालू नहीं है, हमारा डिवाइस अभी भी चालू नहीं है। सिंपली इसको डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा और एक बार हमें बैटरी कनेक्टर को डिस्कनेक्ट करके फिर से अटैच करना पड़ेगा, जैसे कि मैं अभी कर रहा हूँ। देन उसके बाद पावर बटन को होल्ड करना पड़ेगा, उसके बाद हमारा डिवाइस चालू हो जाएगा, ठीक है। तो एक मिनट मैं इसको कर लिया हूँ, अब मैं पावर बटन को होल्ड करके रखूँगा तो यहाँ पे जो है हमारा डिवाइस चालू हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो मी का लोगो आ चुका है। अब वेट करना पड़ेगा क्योंकि आपको पता ही होगा मी का डिवाइस फ्लैश होने के बाद काफ़ी टाइम लेता है बूट होने में, तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा। तो अगेन मैं इसको फिर से फॉरवर्ड करता हूँ क्योंकि बहुत टाइम लगेगा, जल्दी चालू ही नहीं होता है फ़ोन। ओके, जब तक चालू हो रहा है इस बीच में मैं आपको ईडीएल पॉइंट्स के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ, ठीक है। तो जो ईडीएल पॉइंट्स होती हैं ये जो है आपको एक पाथ क्रिएट करके देती हैं, जिससे आपका जो फ़ोन और आपका जो पीसी है, मतलब आपका डिवाइस और पीसी, इन दोनों के बीच में कनेक्शन सक्सेसफुली होने के लिए यहाँ पे एक पाथ प्रोवाइडेशन की ज़रूरत होती है। तो ईडीएल पॉइंट्स जब आप शॉर्ट करते हो तो ये पाथ प्रोवाइड हो जाता है, देन उसके बाद आपका डिवाइस फ्लैश होने लगता है, ठीक है।
तो यहाँ पे डिवाइस हमारा चालू हो ही रहा है, थोड़ा सा टाइम लेगा। और हाँ, EDL पॉइंट्स को ढूंढने का सही तरीका, जैसे कि मैंने पहले बोला था, EDL पॉइंट्स को ढूंढने के लिए आपको सबसे पहले अपने डिवाइस का जो है नाम लिखना है गूगल पे, देन आगे लिखना है EDL पॉइंट्स और उसके बाद सर्च कर लोगे। देन हमारा जो फोटोज़ वाला सेक्शन होता है गूगल में, इमेजेस वाले सेक्शन पे जाओगे तो वहाँ पे आपको पॉइंट्स शो होगी और उस पॉइंट्स में जाके आपको ध्यान से देखना है अपने डिवाइस के जो EDL पॉइंट्स होती है वो इमेजेस में शो होगी। देन उसके बाद आप वही पॉइंट्स को शॉर्ट करके अपने डिवाइस को फ्लैश कर सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरह से आप प्रोसेस कर सकते हो। बस थोड़ी देर में फ़ोन चालू हो ही जाएगा, वेट करते हैं। ओके ओके, जैसे कि आप देख पा रहे हो फ़ोन सक्सेसफुली चालू हो चुका है और यहाँ पे कुछ लोडिंग फोडिंग सब होगा। देन जैसे कि आप देख पा रहे हो MIUI 11 लोगो आ गया है। सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करके इसको सेटअप करेंगे और जो फ़ोन है वो सक्सेसफुली चालू हो जाएगा। और इसी प्रोसेस से, मतलब EDL के ही इसी प्रोसेस से आप मी अकाउंट्स वगैरह भी रिमूव कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो है इस तरह से हम कर सकते हैं। तो ये एक बढ़िया सा मेथड होता है EDL, ठीक है। लेकिन इसका एक्सेस हमारे पास नहीं होता है, जैसे कि मैंने पूरी चीज़ें पहले ही समझा दी थी, ठीक है। अब मेरे पास ये क्रैक टूल था और ये पुराना फ़ोन था, इसके वजह से मैं आपको फ्लैश करके पूरा एक्सप्लेन करके समझा पाया इसको, ठीक है। वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को एक लाइक करके ज़रूर जाना, काफ़ी मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने में, ठीक है। और हो सके तो एक शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स को, अपने ग्रुप्स में वगैरह, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो मिलते हैं। लव यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।